असलाम लेकूं पाकिस्तान आज सुप्रीम कोट आफ पाकिस्तान में इस मुलकी सबसे बड़ी और इंपॉर्टेंट समाह थी जिसमें ये पोर्ट्रे करने की कोशिश की जा रही थी कि जैसे पाकिस्तान तेरी के इंसाफ एलेक्शन्स में हड़ल्स क्याइट करना चाहती हैं पाकिस्तान तेरी की इनसाफ सबसे ज्यादा एफ्लेक्टेट है जो पिछले 18 महीनों से इलेक्शन की डिमांड कर रही है। हम एक दिन आगे लेकर जाना चाहते हैं ना एक दिन पीछे आठ फेबरी को हम एलेक्शन चाहते हैं लेकिन हम चाहते थे कि जो जो सबसे इंपरटन आलेक्शन है वो मुलक की जो आला अदलिया है उसकी माते कि अदलिया के तहत हो और इनको डियारो ś्मकरर किया जा जिस तरह की एसमुझ की ही हिस्टरी है कि 1988 से आज सरु तक तमाम इंटियाज में की डियारोस बनाई गय है तो इस होाले से चुंकि तमाम तर कारवाई एक तरफा चल रही थी तो मैं बाग बाग के पहुंची और मैं यह कहने की सिर्फ कोशिश कर रही थी कि जो हमारे Loyeds हैं वो लाहूर में हैं तो Supreme Court की लाहूर रेजिस्ट्री में अगर हमें 5 businessman की margin दी जाए तो वो वहा पेश हो जाएंगे और पاकिसान तरीक इनसाफ का मौकिफ दे दे गे और इस तरीके से पाकिसान तरीक इनसाफ पे इलजामाद नहीं लगाने चाहिए लेकिन पुशाइंदा है कि 8 फेबरी को इलेक्शन की डेट सुप्रीम कोट ने एक मर्तबा पे उस पे महर लगा दी है और आज 12 बजे तक इलेक्शन शेडूल जारी करने का कहा गया है तो इन्शालला 8 फेबरी को पूर पाकिस्तान निकलेगा और एक वाज़े पेखाम देगा के पाकिस्तान इम्रान खान का है बहुत शुबिया